प्रदीस अध्यक्ष समराठ चौधरी बेगु सराय पहुंचे और बेगु सराय पहुंचने के साथ ये उनका भव्व स्वागत किया भव्व स्वागत में उनके उन्हें तराजू पे बैठाकर उनके वजन के इतना घी के बने लड़ू से उन्हें तौला गया है जी हां आप जो ये तस्वीरे देख रहे हैं वो बिहार के बेगु सराय जिले की तस्वीर है जहां समराठ चौधरी पहुंचे और उनके स्वाग अब ये जो तौलने की परंपरा है वो दक्षिन की परंपरा है जी हां दक्षिन में ऐसा कहा जाता था कि कोई भी बड़ी आदमी हो या फिर किसी भी आदमी का स्वागत किया जाता है तो उसे तराजू पे बैठाकर उनके वजन के हिसाब से सोने चांदी के सिक्के या फिर को यानि समान से तौला जाता है वहीं अगर हम तौलने की परंपरा को देखा जाए तो बिहार की राजनीती में भी काफी जादा अब ये परंपरा शुरू हो गई है जहां पिछले दिनों चुराग पासवान को भी तराजू में तौला गया था उनके वजन के हिसाब से उतने जो है वो तौली गई है और ये समान जो है वो गरीब और जरूरत मंद को लोगों को दी जाती है फिर चुराग पासवान हो या फे नितीश कुमार हो हर कोई तराजू पर बैठते हैं और तौले जाते हैं तो अभी जो बीजेपी के नय प्रदेश अधक समराठ चौधरी ज जहां वो जेडियू के कई नेताओं का शपत ग्रहन कराने पहुँचे थी जहां उनका भविस्वागत किया गया था और भविस्वागत के दौरान ही उन्हें तराजू पर बैठा दिया गया था और उनके वजन के हिसाब से उतने जो सोने के जो सिक्के होते हैं उस सिक्के स प्रदेस अध्यक्ष बनने के बाद बेगु सराय पहुंची और वेगु सराय पहुंचने के साथ साथ उनका जो स्वागत किया गया वह उट तराजु पे बैठा कर घी के लडू से उनका वजन तौला गया और यह जो लडू है वो लोगों में बाटा जाएगा तो आप जो नजारा देख रहे हैं वह समराढ machtim 4 का नजारा देख रहे हैं किस तरीके से देखिए वो तराजू पर बैठे हैं और उनके वजन के हिसाब से लडू बनाई गई है और उनके वजन से हिसाब से उनके एक तरफ समराच चौधी तराजू में बैठे हैं तो दूसरी तरफ वो लडू जो है वो दिख रहा है तो आपने देखा ये नजारा और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहे हैं न्यूज फौनेश धनिवाद